हेलो दोस्तों, हाल ही में साउथ की एक Doctor movie है जिसे आप लोग का रिक्वेस्ट अक्सर इसको एक्सप्लेन जरूर करिए। तो हम इस मूवी को आज एक्सप्लेन करेंगे, तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो मूवी की शुरुआत में हम आर्मी के एक लड़के को दिखाते हैं जहां पर कुछ भारतीय सैनिक के साथ दुश्मन यहाँ पे सैनिक भी घायल हुए होते हैं। तब कैंप के अंदर हम Doctor अर्जुन को देखते हैं जो कि आर्मी की मेडिकल टीम से होता है और अर्जुन का इस मूवी में मेन रोल है। अर्जुन अब दुश्मन सैनिक का इलाज कर रहा होता है। तब अर्जुन के सीनियर ऑफिसर उस पर गुस्सा करते कहते हैं कि तुम ये सब क्या कर रहे हो, ये तो दुश्मन है। जिस पर अर्जुन बोलता है कि हमारे सैनिक का गांव इतना गहरा है, मैं चाहकर भी उसे बचा नहीं सकता, लेकिन अगर इस दुश्मन सैनिक का इलाज हो गया तो शायद यह जिंदा रह पाएगा, जिससे भारतीय सैनिक को दुश्मनों को काफी जानकारी मिल सकती है। अब आपको इसके लिए मेडल भी मिल सकता है। जिसके बाद अर्जुन का सीनियर अर्जुन की बात मान जाते हैं। इस सीन को देखकर हमें पता चल गया है कि अर्जुन कितना अच्छा इंसान है। फिर अर्जुन अपने बेस कैंप वापस जा रहा होता है, तब उसको उसको होने वाली पत्नी पद्मिनी का फोन आता है जो कि अर्जुन से शादी करने के लिए मना कर देती है। यह सुनकर के अर्जुन काफी उदास हो जाता है और पद्मिनी के साथ बिताए हुए पल को याद करता है। अगले सीन में अर्जुन अपने घर पहुंच जाता है, जहां हम देखते हैं अर्जुन के घर वाले और पद्मिनी के घर वाले आमने सामने बैठे हैं, क्योंकि अर्जुन के परिवार वाले चाहते थे कि पद्मिनी ने अर्जुन से शादी के लिए मना क्यों किया। तब पद्मिनी बोलती है कि अर्जुन एक इमोशनलेस आदमी है। यह सुनकर के अर्जुन की मम्मी को काफी गुस्सा आता है और उनकी पद्मिनी से बहस हो जाती है। फिर अर्जुन के परिवार वाले पद्मिनी से अपने घर वहां पे चले जाते हैं और पद्मिनी के पापा अर्जुन को बाहर ले आकर के बात करते हैं क्योंकि उनकी बेटी की बात पसंद नहीं आई थी। जब पद्मिनी के पापा और अर्जुन आपस में बात कर रहे थे तभी हम देखते हैं कि पद्मिनी की मम्मी को किसी का फोन आया और उन्हें पता चला कि पद्मिनी के चाचा की बेटी गायब हो चुकी है। जिसके बाद पद्मिनी की फैमिली अर्जुन के साथ को ढूंढने में लग जाते हैं पर उनको कभी भी नहीं मिलती। इसके बाद पद्मिनी की फैमिली वाले पुलिस में लापता होने का एफआईआर लिखाते हैं, पर पुलिस इस केस को ज्यादा सीरियसली नहीं लेती और बिना इन्वेस्टिगेशन के फॉर्मेलिटी के लिए एक भगत नाम के पुलिस वाले को फैमिली को फोन टैप कराने के लिए लगा देते हैं ताकि किडनैपर का फोन आते ही उन्हें पकड़ ले सके। अब काफी देर हो जाती पर किडनैपर का कोई फोन नहीं आता है। तब भगत पत्नी की फैमिली को बताता है कि पैसे के लिए नहीं बल्कि चाइल्ड ट्रैफिक के किडनैप किया गया होगा, मतलब उनको जल्दी ढूंढना होगा, नहीं तो शायद किडनैप को ही बेच देंगे। पिता को ये सुनकर के काफी दुख होता है और वो कुछ भी फांसी लगाने की कोशिश करते हैं, पर अर्जुन उनको बचा लेता है और कहता है कि वो किसी भी हाल में ढूंढ करके रहेंगे। भगत अब अर्जुन को पद्मिनी के फैमिली को बोलता है अगर ये कोई पॉलिटिक्स या मिनिस्टर का बच्चा होता तो पूरी पुलिस फोर्स बच्ची को ढूंढने में लग जाती है, इसीलिए अब उन्हें किसी भी हालात में ढूंढना होगा। तब अर्जुन के दिमाग में एक आइडिया आता है। वो बोलता है कि उसके पास एक प्लान है कि वो कमिश्नर की बेटी को किडनैप करेंगे, जिससे वो ढूंढ सकते हैं कि अर्जुन और पद्मिनी की फैमिली को उसका प्लान बताता है। जिसके बाद पद्मिनी की फैमिली कमिश्नर की बेटी को किडनैप कर लेते हैं। फिर अर्जुन अब भगत को बताता है कि उन्होंने कमिश्नर की बेटी के किडनैप कर लिया है। तब भगत बोलता है कि पुलिस तो अब कमिश्नर की बेटी को ढूंढेंगे, वह कैसे पता लगाएंगे। जिसके जवाब में अर्जुन बोलता है कि हमें पुलिस का प्रोसीजर अच्छे से पता है, जब भी पुलिस किसी को पकड़ लेगी तो भगत की मदद से उसे पूछताछ करके पता लगेगा। यह पुलिस शहर के सारे छोटे बदमाशों को पकड़ लेते हैं ताकि वो कमिश्नर की बेटी का पता लगा सके, जिसमें से अर्जुन भी तीन गुंडों को अपने कब्जे में ले लेता है, जिनका नाम प्रताप मोहाली और किल्ली होता है। दरअसल अर्जुन को पता चल गया है कि जब गायब हुई है तो ये तीनों उसी के साथ ही होंगे। अर्जुन अब उन तीनों गुंडों को किडनी निकालने का नाटक करके सच निकलवा लेता है। उन्होंने बताया मैं किडनैप किया हूँ, जिसके बाद उन्होंने किसी और के हवाले कर दिया, जिनका नाम एल्विन और मेलविन है। अब हम एल्विन और मेलविन को देखते हैं जो कि दोनों जुड़वा भाई होते हैं और उनके पास चिक्की यही कैद होते हैं। अर्जुन अब एल्विन और मेलविन के बारे में पता लगा लेता है। फिर पद्मिनी की फैमिली के उन दोनों भाइयों पर नजर रखते हैं। अब जैसे ही एल्विन और मेलविन चेन्नई जाने के लिए ट्रेन पर बैठते हैं तभी अर्जुन और पद्मिनी की फैमिली वाले उन दोनों भाइयों को घेर कर हमला करते हैं। पर यहाँ पर अर्जुन के हाथ तो सिर्फ यहाँ पे एल्विन ही लगता है और मेलविन बचकर भाग जाता है। अर्जुन अब एल्विन को पकड़कर अपने घर लाता है और टॉर्चर करके बारे में पूछता है। इसके बाद मेलविन अपने भाई को बचाने के लिए अर्जुन से बात करने को करके छोड़ने को तैयार हो जाता है, पर अर्जुन मेलविन को बोलता है उसको सिर्फ नहीं बल्कि सारी लड़कियां आजाद चाहिए। फिर अर्जुन बोलता है कि सिर्फ एक लड़की नहीं बल्कि सारी लड़कियां आजाद चाहिए। तब मेलविन बोलता है कि उसके बस की बात नहीं है क्योंकि चाइल्ड ट्रैफिकिंग का धंधा कोई और चलाता है जो कि काफी पावरफुल आदमी है। पद्मिनी के फैमिली वाले अब अर्जुन को सिर्फ छुड़वाने के लिए कहते हैं, पर अर्जुन और पद्मिनी की फैमिली को बोलता है कि तुम लोग सिर्फ अपना दर्द ही समझते हो, क्या तुम लोगों ने सोचा है कि जिन परिवार वालों की बच्चियां गायब है उन पर क्या बीती होगी, तुम लोगों की सोच कितनी घटिया है। यह सुनकर के पद्मिनी की और उसकी फैमिली के सारे शर्म से सर से झुक जाते हैं। फिर मेलविन अर्जुन को बोलता है अगर तुम्हें सारी बच्चियों को बचाना है तो तुम्हें गोवा जाना होगा, तभी तुम सभी सब बच्चियों को बचा सकते हो। इसके बाद पद्मिनी की फैमिली अर्जुन का साथ देने के लिए मान जाते हैं। अर्जुन अब तीन और बदमाशों को अपने जाल में फंसा करके पद्मिनी की फैमिली के साथ गोवा पहुंच जाता है, जहां अर्जुन को पता चलता है कि स्टार ट्रैफिकिंग के रैकेट के पीछे टरी नाम का आदमी है जिसका बहुत बड़ा ही फेमस रिसॉर्ट है। पद्मिनी की फैमिली अब रिसॉर्ट जाते हैं और वहां अर्जुन पद्मिनी की फैमिली को टेरी का फोटो भेजते हैं। फिर जैसे ही पद्मिनी की फैमिली टेरी का फोटो देख रहे होते हैं तभी टेरी उनके सामने आकर के उनके रिजॉर्ट में welcome करता है, जिसको देख करके पद्मिनी की फैमिली वाले शौक हो जाते हैं पर कोई रिएक्ट नहीं करते। फिर अर्जुन प्लान बना करके अपने आदमियों से पद्मिनी के टेरी का रिजॉर्ट में किडनैप कराता है और जैसे ही पद्मिनी के किडनैपिंग की बात उसके फैमिली को पता चलती है वहां रिसेप्शन में जा करके हंगामा करने लगते हैं। यह देख करके टेरी पद्मिनी की फैमिली को उनको पास बुला करके कहता है कि आप पुलिस के पास मत जाना क्योंकि उससे उनके रिजॉर्ट की बदनामी हो जाएगी, मैं किसी भी हालत में पत्नी को आज ही ढूंढ करके आपके पास ला दूंगा। अब टेरी का नेटवर्क बहुत बड़ा है, वो अपने साथियों की मदद से पत्नी का पता लगा लेता और पत्नी को ढूंढते हुए अर्जुन के पास पहुंच जाता है। दरअसल यह सब अर्जुन का ही प्लान था ताकि टेरी उसके पास मिलने आए। टेरी अर्जुन को बोलता है कि उसे किसी भी हाल में पद्मिनी को चाहिए और वह उसके लिए कुछ भी कर सकता है। तब अर्जुन बोलता है कि उसने कि उसने तो वो लड़की माँ से कई और एक्सपेक्ट की थी, पर टेरी बोलता है कि मैं उस लड़की को यहाँ से लिए बिना नहीं जाऊंगा। अर्जुन तभी एकदम से अपने आदमी को गोली मार देता है ताकि टेरी को लगे वो खतरनाक आदमी है। यह देख करके टेरी अर्जुन को बोलता है कि अगर उसने उसको मारने की कोशिश करी तो गोवा से बाहर नहीं जा पाएगा, इसलिए वो अर्जुन को ऑफर देता है कि तुम पद्मिनी को छोड़ दो, उसके बदले मैं तुम्हें दूसरी लड़की लाकर दूंगा। यह अर्जुन को पता था कि टेरी खतरनाक आदमी है, तो उसके अपने आर्मी के कुछ साथियों और कर्नल जेम्स को उन पर नजर रखने को कहा था ताकि कुछ होते वो सब संभाल लेंगे। अब टेरी अर्जुन को उसके आइलैंड पर लेकर जाता है ताकि वह अर्जुन वो लड़की को दिखा सके जिससे वो पद्मिनी को बदल सके। फिर जैसे ही अर्जुन टेरी के आइलैंड पहुंचता है तो उसको पता चलता है कि टेरी ने अब तक सारी किडनैप की हुई बच्चियां इसी आइलैंड पर जमा करके रखा है। यह देख करके अर्जुन अब समझ गया था कि अगर वो यहाँ पर थोड़ी भी होशियारी करेगा तो टेरी के आदमी बच्चे को मार देंगे। इसीलिए अर्जुन अपने साथियों को चुपके से उनकी पोजीशन पर रोक करके एक नया प्लान बनाता है ताकि उन बच्चियों को कुछ ना हो। और फिर अर्जुन अब टेरी को बोलता है वो पद्मिनी को बिना किसी शर्त को छोड़ने को तैयार है, बस उसको चालीस लड़कियां चाहिए क्योंकि वह किसी बहुत ही बड़े ब्राजील में गैंगस्टर को इंडिया सत्तर लड़कियों का सप्लाई कर रहा था और उसके पास पास तीस लड़कियां हैं, बस उसे लड़कियों में से चालीस की कमी है। अर्जुन यह सब अपने मन में बनाकर कह रहा था ताकि वो बच्चों को बचा सके। फिर अर्जुन टेरी को बोलता है इस डील के लिए उनको इतने पैसे मिले हैं जो कि कभी सोचे भी नहीं होंगे। इसके बाद टेरी अर्जुन का बात मान लेता। अब हम देखते हैं कि पद्मिनी अपने परिवार के पास पहुंच और अब अर्जुन को भी टेरी का पावर का अंदाजा हो गया। वो अपने साथी कर्नल जेम्स को वहां से जाने को बोलता है ताकि उसके प्लान में कोई खतरा ना हो। अब जेम्स अर्जुन को मना करते हैं पर अर्जुन के फोर्स करने पर जेम्स वहां से चले जाते हैं। फिर अगले सीन में टेरी अपने पिता को अर्जुन के डील के बारे में बताता है, पर टेरी के पिता उसको ऐसे किसी अनजान आदमी पर भरोसा करने से मना करते हैं। फिर टेरी अब अर्जुन को खाने पर अपने घर बुलाता है ताकि वो अर्जुन को उसके पापा से मिलवा करके डील करवा सके। टेरी के पापा अर्जुन से उससे ब्राजीलियन डॉन से बात कराने को कहते हैं। अर्जुन ने ही पहले अपने पापा को डॉन बना करके बात कराने की सोच ली थी क्योंकि उसको पता था ऐसा ही कुछ हो सकता है। अर्जुन अब टेरी और उसके पापा की डॉन यानी पापा से बात कराता है। तभी अर्जुन के पापा वीडियो कॉल को एकदम से काट देते हैं क्योंकि वो डर गए थे। और इधर से अब अर्जुन टेरी के पापा को बोलता है कि डॉन को तुम्हारी शक्ल पसंद नहीं आई, इसीलिए वो डील कैंसिल कर रहे हैं। उस टाइम तक टेरी के पापा को पैसों का इतना लालच आ गया था, वो अर्जुन को कहते हैं कि हम लड़कियां सप्लाई दस दिन में नहीं बल्कि पांच दिन में ही कर देंगे, जिससे उनकी डील हो जाती है। टेरी अब इस डील को पूरा करने के लिए अपने सभी साथियों के साथ मीटिंग रखता है जहां पर मेलविन भी मौजूद होता है। पर मेलविन किसी को अर्जुन के बारे में कुछ भी नहीं बोलता क्योंकि उसका भाई एल्विन अर्जुन के कब्जे में था। थोड़ी देर बाद टेरी अर्जुन को अपने सभी साथियों से मिलवा करके डील की बात करता है। फिर थोड़ी देर बाद अर्जुन के इशारे पर मेलविन टेरी पर हमला कर देता है, पर अर्जुन तुरंत खुद ही मेलविन को रोकता है। ऐसा उसने इसलिए किया ताकि टेरी का वो भरोसा जीत पाए। तब टेरी मेलविन को टॉर्चर करके मार देता है, पर मरने से पहले मेलविन ने टेरी को सच बता दिया, जिससे टेरी को अब उसकी फैमिली के बारे में पता चल जाता है। फिर अगले दिन जब फैमिली के रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते तब टेरी जानबूझ करके बुलाकर उसकी फैमिली को खाना सर्व करने के लिए कहता है और फैमिली को इग्नोर करने की कोशिश करता है ताकि टेरी को सच पता ना चल जाए। पर माँ बेटी को अपना ऐसा खुद को देखकर के संभाल नहीं पाते और रोते हुए अपने गले को लगा लेते हैं। यह सीन मूवी का सबसे इमोशनल सीन होता है। अब अर्जुन को अपने आस पास बुला करके उसको गन तान देता है कि हाँ यही को बचाने के लिए यहाँ हम आए हैं। अब टेरी अर्जुन को फैमिली को बोलता है कि तुम लोग फिक्र मत करो, मैं नहीं मरूंगा, मेरे धंधे के वसूल के खिलाफ है, लेकिन तुम सबको मरना तय है। टेरी अब अर्जुन को पद्मिनी की फैमिली को बंदी बना करके अपने आइलैंड ले जाता है, जहाँ रास्ते में एक एक करके सबको माफी मांगता है। ये सब उसकी वजह से हो रहा था और सब मरने वाले थे। तब अर्जुन को बोलता है कि मैं यहाँ पद्मिनी की वजह से नहीं बल्कि तुम्हारी वजह से आया हूँ, क्योंकि तुम बहुत ही प्यारी बच्ची हो। यह सुनकर के आंखों में आंसू आ जाता है। अगले सीन में टेरी जो उनके सारे साथी को बंदी बनाकर मारने वाला होता है, तभी एकदम से एल्विन के अपने भाई को मेलविन की मौत का बदला लेने एक बड़ा सूटकेस लेकर आता है, जिसे टेरी के पापा होते हैं। एल्विन ये सब अपने भाई की मौत के बदला ले रहा था, क्योंकि टेरी ने यहाँ पे उसके भाई को तड़पा करके मारा था। और ये देख करके अर्जुन कहता है कि एल्विन तो मेरा साथी है जो कि तुमसे बदला लेने के लिए मेरे साथ मिल गया है। यह टेरी के पापा एल्विन की बंदूक की नोक पर होते हैं, जैसे वो बोलता है टेरी वैसे ही करना पड़ता है। फिर अर्जुन अब सारी किडनैपिंग के बच्चों के साथ आइलैंड से लेकर के चला जाता है और वहाँ एल्विन टेरी के पापा के सूटकेस को धक्का देकर उसमें गोली मार देता है, जिससे टेरी के पापा मारे जाते हैं। तब टेरी के सारे साथी एल्विन को गोली से छल्ली छल्ली करके मार डालते। अब यहाँ पर ऐसा लग रहा था कि मूवी खत्म हो गई क्योंकि सारी बच्चियां बच गई है और पद्मिनी ने अर्जुन से अपने प्यार का इजहार भी कर लिया है। तभी अर्जुन के पास आकर के बताती है एक बच्ची मही आइलैंड में रह गई है। तभी अर्जुन उस बच्ची को बचाने के लिए जाने लगता है, पर वहां पर सब लोग उसको रोकते हैं, लेकिन वो किसी की नहीं सुनता क्योंकि अर्जुन को सारी बच्चियों का जान बचाना होता है। अर्जुन अब टेरी के आइलैंड पर पहुंचता है, जहाँ टेरी के आदमी अर्जुन को पकड़कर खूब मारते हैं और टेरी अर्जुन को भी टार्चर करता है। फिर टेरी अपने आदमी से कहकर उस बच्चे को अर्जुन के सामने मारने के लिए कहता है ताकि अर्जुन ये सब देख करके तड़पे, मगर अर्जुन तो खुद खड़ा होकर के उल्टा उस आदमी को मार डालता है और टेरी को बोलता है कि जब तक मैं यहाँ पर हूँ इस बच्ची को कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। इस पर टेरी को बहुत गुस्सा आता, वो अर्जुन को जान से मारने ही वाला होता है। तभी अर्जुन के साथी कर्नल जेम्स अपनी टीम के साथ आकर के टेरी उसके सारे साथियों को मार डालता है। फिर अब अर्जुन फाइनली उस बच्ची को आखिर में बचा लेता है, जिसके बाद सभी लोग वापस अपने घर चले आते हैं। फिर तीन महीने का सीन दिखाई देता है जहां अर्जुन और पद्मिनी की शादी बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है और ये मूवी यहीं पर दोस्तों समाप्त हो जाती है। तो आप लोग की कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताएं और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें।